कदम कदम चले तो मिली मन्जिल लेलातुलकदर की मुबारिक घड़ियों में परवर्दिगार आलम ने रह्म फरमाया रात अल्ला की वो दिन थे रोजे दारों के सबस पर्चम चांद सितारा माओं बहनों की दुआओं का इनाम एक रहनमा की नसीहत थाम के इतिहाद इमान यकीन की दोर से बंदे हम हमारे खाब बादिलों से उंचे दरियाओं से गहरे खाब हम एक नए सफर पे चल निकले हम आजादी के सफर पर चंद कदम ही चले थे के दुश्मन की आंख में हमारी आजादी खटकने लगी हमारे वजूद का एहसास दुश्मन को गिरां गुजरने लगा जाल बुने जाने लगे दुश्मन की साजिश में नकाब हो गई वादिये दिल पे गहरी रात का साया किसी आसेब की तरह उमड आया वो जन्नत नगीन वादी को जलाने आये थे वो रात भुत भारी थी पर अंधेरे उजालों के आगे कहा ठहर पाते हैं मिट जाते हैं आगे बढ़ो फना करदो की सदाओं में ये जवान बढ़े आते हैं सरबकफ जान हथेली पे लिए वो मेरी शान मेरी आन चले आते हैं वो छे सितंबर की रात का आखरी पहर था जिन्दा दिलाने रावी अमन की चादर ओडे नींद की आगोश में थे जो नींद टूटी तो हर तरफ आग की फसीले थी साथ के पडोसी ने चुपकर वार कर डाला फिर अचानक एक सदा आई फिजाओ बहर को गवाब बनाते हुए तेरे जानिसार चले आते हैं वल्वलों के जुर्मट में जोश के समंदर में मेरे पास बानों को कौन रोग पाया है मेरे इन जवानों ने मेरे देश की खातिर अपना लहू बहाया है पाक बहरिया के बहादर गाजियों ने जमीन पर हिंदुस्तानी गरूब का निशाना तवार का नीस्तो नाबूत कर दिया सेसल चोहदरी और एम एम आलम जैसे गाजी शाहीनों की परवाज ने दुश्मन की फिजाओं में तूफान भरपा कर दिया याद है वो वक्त भी वो वक्त भी आया था जब दुश्मन ने तेरे सबर को एक बार फिर आजमाया था वो भूल गया था के मेरे पास बांच जागते हैं मेजर शबीर शहीद निशाने हैदर ने अपने लहू से कुर्बानी की ऐसी मिसाल काइम की जिसने कौम का सर फखर से बुलंद कर दिया नोजवान पाइलट आफिसर राशीद मिनहास शहीद निशाने हैदर ने जान दे दी मगर अपने तयारे को दुश्मन की हदूत तक ना जाने दिया पाकिस्तान नेवी की आप दोजंगूर ने दुश्मन के पानियों में घुसकर उनके जंगी जहाज आई एनस कक्री को निशाना बनाया और इसे काम्याबी से समुन्दर बर्थ कर दिया पाकिस्तान नेवी का ये कारनामा दुश्मन हमेशा याद रखेगा बर्फ पोश पहाडों की इंतहाओं की मकीन जिन्दगी से दूर मेरी जिन्दगी के लिए मुसमों से लड़ते हमेशा याद रहेगा सफेद बरफ पे लकीर बनाता तेरा लहू जो बहा था मेरे लिए, मेरी बहन के लिए, मेरी बुड़ी मा के लिए हमेशा याद रहेगा वहीं कहीं एक और मेदान सजा था कभी बेरहम बरफ के जहन्नम कारगल में मेरे शेरों ने धार मारी थी वो लाल मेरी माओं के, मेरी आबरू के रखवाले सुर्खरू हुए, फिर से, फिर लहू के दीब चले फिर फता नसीब हुई, एक सुबा का मंजर था कहर जैसे तूटा हो, आग जैसे भड़की हो उस भड़कती आग के शोले मेरे घर के दर आए एक नया भेस लिए देहशतों के सुदागर मेरे घर में दर आए फैसले की गड़िया थी, जुरुतों के लम्हे थे कौम की उठी नजरें, जानिसार बोल उठे राह हक पे चलना है, देहशतों के मनजर को अम्न से बदलना है सफाक बेदीन देहशतों के सुदागरों ने मसाजिद बाजारों हता के दरस गाहों में भी पढ़ते हुए मासूम बच्चों को ना छोड़ा इंतकाम की हद थी, जुलमत की इंतहाई थी जुलमतों की बारिश से जैसे अर्श काम उठा एक निदा आई, जर्बे अजब लहर आई मेरे जानिसारों का कहड तूट कर बरसा वो जो खाब देखते थे, मुझ पे गल्बे की ना वो रहे, ना उनके खाब रहे, मेरी हस्ती में अमन के उजाले प्हैल रहे है और ये सारी दास्ताने तारीख हमारी तारीख के अजीम तनीन दिनों में से ये छे सितंबर का दिन अगर आप सिर्फ उस दिन की सुबह की तकरीब सुन ले जो अयूब खानने की थी रेडियो पाकिस्तान पर वो तकरीर की गई के ला इलाह को मानने वालों पर हिंदुस्तान ने हमला कर दिया है मेरी कौम के हम वतनों जंग शुरू हो चुकी है उठो और दुश्मन पर टूट पड़ो मेरे अजीज़ अमवतनों असलाम अलेकुम दस करोड पाकिस्तानियों के इंतिहान का वक्त आप पहुंचा है आज सुबह सबेरे इंदुस्तानी वाज ने पाकिस्तान के अलाके पर लहोर की जानब से हमला किया और बारती हुआई बेड़े ने वजीराबाद स्टेशन पर ठेहरी हुई एक मसाफर गारी को अपने बुश्देलाना हमले का निशाना बनाया पाकिस्तान के दस करोड़ अवाम जिनके दिल की धर्कन में लाए लाए लिल्ला मुहम्म्मद रर्सूलिल्ला की सदा गूंज रही है उस वक्त तक चैंज से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्रून की तोपे हमेशा के लिए खामोश न हो जाए हंदुस्तानी हुक्मरान शायद अभी नहीं लानते को उन्हें किस कौम को लल करा है हमारे दिले में इमान और यकीन मौकम है और हमें ये मालूम है कि हम सच्चाई की जंग लड़ रहे है मुल्क में आज हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया गया है जंग शुरू हो चुकी है दुश्मन को फना करने के लिए हमारे बहादर फौजियों की पेश कदमी जा रही है अल्ला तौला ने पाकिस्तान की मसल्ला फौजों को अपने जवर दिखाने का मौका अता किया है पाकिस्तान की पूरी कौम नारा ए तक्बीर से गूज उठी हिंदुस्तान ने 6 सितंबर की सुभा फजर से कुछ पहले लाहोर शहर पर हमला किया और उनके जरनेल ने ये भड़क मारी थी कि हम 11 बजे तक लाहोर जिम खाना में बैट कर शराब पिएंगे और बदमाशी की महफिस सजाएंगे दुश्मन की ताकत का भी पहले अंदाजा कीजिए देखें दुश्मन पांच गुना बड़ा था और अचानक इतना बड़ा हमला करता है कि जिसमें एक एक हमले में पांच पांच सो टैंक इस्तमाल किये जाते हैं लाहोर और सियाल कोड पर तकरीबन पांच सो टैंकों के करीब जब हमला होता है और ये दोनों हमारे सरहदी शहर है और हाल ये था कि पाकिस्तान टोटली कोड़ बाय सर्प्राइज आपको वाक्याद बताते हैं उससे आपको अंदाजा होगा कि 6 सितमबर 1965 का ये वाकिया हम क्यूं इतनी पुर्जोशी से वलवला अंगेजी से जजबात से क्यूं याद करते हैं एर चीफ नूर खान साहब उनकी दलेरी और जुर्ट देखिए उन्होंने जिसे लिडिंग फ्रूम फ्रंट लाइन जिसे कहते हैं उन्होंने कहा ये अथोरिटीज नहीं जाएंगी जब तक मैं खुद ना देख लूँ ये कितनी खतरनाक है हमारे लिए दुनिया की तारीख में पाकिस्तान फोज एक वाहिद फोज है जिसमें ओफिस कॉयलिटी रेट सबसे ज्यादा है इसलिए कि हमारे ओफिसर्स आगे भड़ कर लीड करते हैं पाकिस्तान नेवी के पास एक सबमरीन थी और इस एक सबमरीन ने दुश्मन का नाका बन किया हुआ था उस जमाने में किताबे लिखी गई कि सोमनात में महमूद गजनवी के सत्रा हमलों के बाद अब ये अठारवे हमले में पाकिस्तान की नेवी आगे भड़ कर समुन्दरों में गई दवारका पे गई दवारका के किले को तबाह किया फाइरिंग करके शेरालिंग करके वहां से निकल कर वापिस आई एक सेक्टर पर हमारी तोपों की मदद की जरूरत परी हमारी तोपों की जो आखरी हद से भी हमारी जो तोपे थी वो उसकी आखरी हद से भी दो किलो मीटर आगे दुश्मनों की पोजीशन थी और जब हिसाब लगाया गया तो पता चला कि हमारी तोपों के गोले दुश्मनों तक नहीं पहुंच रहे और सूरते हाल ये थी कि अगर उस वकत मदद ना की जाती अपनी फ्रेंट लाइन को तो सियाल कोट शेहर का एक पूरा शेहर दुश्मन के कबजे में आ जाता असरों की आँखों में आंसू आ गए अल्ला पर बरोसा करके तोपों का रुख दुश्मन की तरफ करके फायर किया और नाकाबिल यकीन बात है कि गोला तकरीबन ढ़ाई तीन मिनट लेता है फायर होने के बाद जब वो मनजिल तक पहुँचते हुए तीन मिनट के बाद वायरलेस के बाद जो आगे हमारे मोर्चे थे वहां से नारा ए तकबीर की आवाजें आने लगी कि दुश्मन की तोपों में तोपों के ठीक दर्मियान हमारे गोले उन्हें तबाह कर रहे है हमारी तोप के आखरी हद से भी कई किलो मीटर आगे उनके टैंक थे ना उससे पहले कभी इतना दूर तोप ने फायर किया ना उसके बाद इतना दूर फायर किया उस मौके कर पर जब जरूरत थी तो अल्ला की तरफ से ताइद आई हजारों वाकियात ऐसे हैं ये बातें बजरुगों ने किताबों में लिखी है आप मुम्ताज मुफ्ती की किताबे उठा कर देख ले जब 65 की लड़ाई शुरू हुई मुम्ताज मुफ्ती अपनी किताबों में लिखते हैं कि मस्जिद नबवी शरीफ में अल्लह के बंदों ने हजूर सलिल्लाह अलिह वालियु सल्म की जारत फरमाई देखा के अल्लह के नबी जंगी लिबास में जंगे बदर के शोहदा के साथ पाकिस्तान के दिफा के लिए तश्शीफ ले जा रहे हैं कि पाकिस्तान पे हमला हुआ है हमने उसका दिफा करना है और ये बाते मुम्ताज मुफ्ती ने लिखी है किताबों में लिखी है अखबारों में छपी है ये बाते में खुच से नहीं बता रही उनको जिम्मेदारी दी गई कि रावी के पुल पे बंबारी करनी है वो पाइलट पकड़ा गया जब उसे पूछा गया कि तुम पुल पर मौजूद थे पुल तो तुम्हारे सामने थे तुमने बंबारी क्यों नहीं की कहते हैं हमें कहा गया था कि वहाँ एक पुल है मुझे छे पुल नजर आ रहे थे ये बाते दुश्मन के सिपाहियों ने की जिनको गिरफतार किया गया वो आपकी घोडों वाली फोच कौन थी उनके सवाल थे कि वो आपकी घोडों वाली फोच कौन थी जो जंगी लिबास में थी और जिनकी तलवारों से शोलेड निकल रहे थे ये दुश्मन के पाइलट ने ये बाते कहीं है कि हम बंब गिराते थे 30-40 के करीब बंब पिंडी में गिरे और उनमें से सिर्फ पांच बंब गिरे जो सिर्फ पांच गिरे और वो भी ना फटे बजर्ग कहते हैं हमारे अकबाल ही कह गए कि आज हमारी नुसरत के लिए हमारी फता के लिए आज भी फरिष्टे मलाइका हाजिर हो सकते हैं लेकिन हमें उसमें फिजाए बदर पैदा करनी होगी जंग बदर तो याद होगी अल्लह ताला ने कुरान बात में भी इशाद फरमाया कि मैंने एक हजार मलाइका नाजिल किये और ये बात सिर्फ चोदा सो साल से पहले तक महदूद नहीं है जब भी मुसल्मान अल्लह और उसके रसूल के नाम पर खड़े हो इस पाक सर्जमीन के लिए अल्लह की ताइद अनुसरत आएगी 1965 एक खूबसूरत मिसाल है जब लाहूर पर किया तो इंडियन जर्नेल अपने सिपाहियों को ये होसला बढ़ाने के लिए कह रहे थे कि लाहूर अब सिर्फ तीन मील चार मील दूर रह गया है बस तुम्हारी आँखों के सामने थोड़ा आगे बढ़ो लाहूर तुम्हारे कबजे में है और मज़ाहमत शदीद हो रही थी और पाकिस्तान के जवानों ने उन टैंकों को रोकने के लिए अपने याब को दुश्मन के टैंकों के सामने डाल दिया था उस कैफियत में लाहूर तकरीबन 14 मील दूर था तो वायरलेस पर हमारे जवानों ने एक मेंसे एक उफिसर ने जब ये सुना के दुश्मन कार जरनेल अपने सिपाहियों से ये कह रहा है कि सिर्फ तीन या चार मील दूर लाहूर रह गया है तो उस वकत लाहूर 14 मील दूर था उस वकत उस उफिसर ने हमारे उस जखमी उफिसर ने अपने मौर्चे से निकल कर सड़क के किनारे पे जो कत्बा लगा था जिस पे लिखा था के लाहूर 14 मील फासले पर इस पर उस जगा से उसे उखाड़ा और वहां से आगी जाकर मजीद आगे जाकर ले गए और वहां लगा दिया और उस पर अपने खून से नुक्ता लगा कर पॉइंट टू एड़ किया और लिखा है 14.2 ब्लेडी माइल्स दुश्मन उसको पार नहीं कर सका जब शोहदा पहुँचना शुरू हुए CMH में CMH में देखा गया जब शोहदा वहां पहुँचना शुरू हुए तो इतना काम था काम का इतना प्रेशर था कि मर्द सारे काम में लगे हुए थे तो उन जखमियों को रसीव करने के लिए नर्सिस थी तो शोहदा को उन्होंने नर्सिस के हवाले किया उनको तयार करें उनको बाद में ले जाया जाएगा तो आने वाले जवानों ने जब ये देखा जवानों ने जब ये देखा के बेहने और बेटियां शोहदा को रसीव कर रही है तो उनकी आँखों में आंसु आ गए वापिस जाकर अपने यूनिट में इलान किया कि मेरे शेरो, मेरे दलेरो, सीनों पे गोलियां खाना, पीछे तुम्हारी बेहने तुम्हें वसूल कर रही है ऐसा नहो कि तुम्हारी पुष्ट पे देखें और कहें कि ये तो पुष्ट पर गोली खाकर आया है यानि ये जजबा एमानी था जवानों में हमारे के हमें दफन करने के लिए पीछे हमारी बहने खड़ी है और सबने कस्मे खाईं कि हम गोली सीनों पर खाएंगे ये बातें इन युन्टों में हुई ये बातें किताबों में नहीं लिखी ये वो बाते हैं जो फोजियों के सीनों में दफन हैं ऐसे भी मौके आ गए कि जब दुश्मन के टैंक हमारे तोप खाने के इतने नजदीक आ गए कि बराहे रास तोपों और टैंकों की लड़ाई शुरू होने वाली थी कहा जाता है कि दूसरी जंगे अजीम के बाद सबसे बड़ी टैंकों की लड़ाई से आलकोर्ट में लड़ी कई तो बाकाइदा एक आल्टलरी ओफिसर ने कमांड दी कि ही एम लोड एंड एटी लोड यनि हाई एक्सप्लोसिफ शेल को निकाल दो और अब आर्मर शेल लोड करो क्योंकि अब तोप और टैंक की बराहे रास लड़ाई होने वाली है और ये ऐसा मौका होता है कि जिसको जिसके बाद आर या पार होता है और ऐसे मौके पर अल्ला के अल्ला ने अपनी फिर गए भी मदद की अल्ला ने दून बेच दी जिसकी वज़ाए से दुश्मन के टैंक रुक गए जिस तरह पहले कहा था कि पहले अल्ला ने उन पर खोफ तारी कर दिया यही वो हमारा नजरियाती रुहानी असास हैं जिने पाकिस्तान के मुसल्मान थामे हुए थे वो क्या चीजें थी के जिने जिनोंने हमें सीसा पलाई की दिवार बनाया हुआ था वो यही कल्मा त्यवा था ला इलहा इल्ला मुहम्मद रर्सूल्ला जो हमारी धड़कनों में बहुत भारी कुर्बानियों के बाद ये पाकिस्तान आपके हवाले किया गया है इस पर्चम को गिरने न देना इस पर्चम पर सब कुछ कुर्बान कर दो याद रखना है पाकिस्तान जिन्दाबाद पाक फोज पाइन दावाब